नमस्कार बच्चों, युवोदय अकादमी जगदलपुर में मैं संजीव आप लोगों का स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम आप लोगों के बीच में एक बेहतरीन टॉपिक Impulse के बारे में चर्चा करूँगा। तो आइए जानते हैं Impulse क्या होता है, बल का आवेग क्या होता है, इसके बारे में जानते हैं। तो बल का आवेग यानी Impulse किसे कहते हैं? जब कोई बल किसी वस्तु पर अल्प समयांतराल के लिए आरोपित की जाती है या लगाया जाता है तो बल और समयांतराल के गुणनफल को बल का आवेग कहते हैं। आवेग एक सदिश राशि है, यानी इसमें परिमाण के साथ-साथ दिशा की भी जरूरत पड़ती है। इसकी दिशा बल की दिशा में होती है, यानी जिधर बल लगती है उधर ही आवेग की दिशा होगी। आइए अब हम जानते हैं इसके गणितीय रूप में कैसे लिखें। तो हम जानते हैं बल का आवेग बराबर बल गुणित समायांतराल होती है। इसलिए यदि किसी वस्तु पर F बल अल्प समायांतराल डेल्टी के लिए आरोपित किया जाता है तो इस पर लगने वाला आवेग क्या होगी? बल का आवेग बराबर I बराबर F डॉट डेल टी। सदिश रूप में vector I is equal to vector F dot del T होगी। अब इसका एसआई मात्रक न्यूटन प्रति सेकंड है, इसका सीजीएस मात्रक डाइन सेकंड होगी, क्योंकि सीजीएस पद्धति में बल का मात्रक डाइन है और समय का मात्रक सेकंड है। आवेग का विमीय सूत्र M L T inverse one है, यानी यहाँ पर बल का होता है M L T inverse two और समय का होता है टी, हल करने पर M L T inverse one होगी। आइए अब हम आवेग और संवेग परिवर्तन में संबंध ज्ञात करते हैं।
माना कि m द्रव्यमान का एक वस्तु, इस पर समांतराल डेल टी के लिए बल आरोपित किया जाता है, जिससे इसका वेग u से v हो जाता है। अतः न्यूटन के द्वितीय नियम से क्या होगी? बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण। तो इस सूत्र से बल यहाँ पर लगेगी F is equal to M A. यहाँ पर A क्या है? त्वरण है, M क्या है? द्रव्यमान है। अब त्वरण A को हम कैसे लिख सकते हैं? F is equal to M del V upon del T, यानी A के स्थान पर del V upon del T रख सकते हैं। अब F is equal to M V minus U upon del T लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि डेल we वेग में परिवर्तन, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। अब m को v के साथ गुना करेंगे और u के साथ गुना करेंगे तो नया समीकरण अपने को मिलेगा F बराबर M V minus M U upon del T. M V mass into velocity, M U mass into velocity है, लेकिन एक प्रारंभिक वेग है, एक अंतिम वेग है, v अंतिम वेग है, इसीलिए क्या होगी? F is equal to P two minus P one upon del T. P two यहाँ पर अंतिम संवेग है, P1 यहाँ पर प्रारंभिक संवेग है। यदि हम P two minus P one को डेल पी लिखें तो क्या होगी? F is equal to del P upon del T. यदि हम डेल टी को पक्षांतर करेंगे तो क्या होगी? F del T is equal to del P. F del T, F del T के बदले में हम क्या रख सकते हैं? आई। तो I is equal to del of I P. यानी यहाँ पर आई क्या है? आवेग है, और डेल पी क्या है? संवेग में परिवर्तन। यानी हम कह सकते हैं कि किसी वस्तु पर लगने वाला बल का आवेग वस्तु के संवेग परिवर्तन के बराबर होता है। यहाँ पर आई और डेल पी दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। आइए अब हम दैनिक जीवन में आवेग या गति का द्वितीय नियम का उपयोग को जानते हैं। इसको जानने के पहले हम कुछ गणितीय संक्रिया को जान लेते हैं। जैसे पाँच को हम एक से भाग देंगे तो क्या आएगी? भागफल पाँच आएगी। इसी प्रकार यदि हम पाँच को दो से भाग दें तो भागफल दो दशमलव पाँच आएगी। इसी प्रकार पाँच को अगर पाँच से भाग देंगे तो एक आएगी। यानी हमने देखा कि किसी भिन्न में यदि हम हर का मान को धीरे-धीरे बढ़ाते हैं तो उस भिन्न का मान घटते जाता है।
तो इसका तुलना जो है हम F is equal to del P upon del T से करते हैं। डेल पी संवेग में परिवर्तन है, क्योंकि कोई भी गतिशील वस्तु जब रोका जाएगी, रोकते समय उसका जो संवेग परिवर्तन होगी वो नियत होगी, लेकिन समयांतराल का मान हम जैसे जैसे बढ़ाते जाएंगे वहाँ पर डेल टी का मान हमने यहाँ पर एक से पाँच तक बढ़ाया, तो हमने देखा कि F का मान पाँच से एक तक घटा। यानी जब हम बल के मान को कम करना चाहते हैं तो समय अंतराल को हम बढ़ाते हैं। तो इसी कॉन्सेप्ट पर सभी उदाहरण होगी। आइए अब हम देखते हैं इसके उदाहरण क्या-क्या बन सकता है। तो सबसे पहले इस खेल से आप लोग परिचित हैं, आप खेलते भी होंगे, तो आप देखे होंगे कि क्रिकेट के खेल में तेजी से आती हुई गेंद को पकड़ते समय खिलाड़ी अपने हाथ को पीछे की ओर खींचता है। आखिर क्यों खींचता है, आइए इसके कारण को जानते हैं। इसका कारण यह है कि जब खिलाड़ी अपने हाथ को पीछे की ओर खींचता है तो समय अंतराल का मान बढ़ जाता है, यानी डेल टी का मान बढ़ जाता है, जिससे सूत्र क्या है, F is equal to del P upon del T के अनुसार F का मान कम हो जाता है और जिससे हाथ में चोट नहीं लगती है। यानी जब भी डेल टी का मान बढ़ेगा बल का मान घटेगा। आइए अब हम अगला उदाहरण देखते हैं। आप सर्कस देखे होंगे, उसी से संबंधित है। सर्कस में कलाकार ऊंचाई से जाली या मोटे गद्दे पर कूदते। कारण क्या है कि जाली अथवा गद्दे में कूदते समय समय अंतराल डेल टी का मान बढ़ जाता है, जिससे सूत्र F is equal to del P upon del T के अनुसार F का मान कम हो जाता है, जिससे कलाकार को चोट नहीं लगती है। यानी इस पर जब भी कूदते हैं तो समय अंतराल का मान बढ़ जाता है, तुरंत नहीं रुकता है, कुछ समय अंतराल लग जाता है। समय अंतराल जब जब बढ़ता है तब तब बल का मान कम हो जाता है। आइए अब हम अगला उदाहरण देखते हैं।
आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर पक्की जगह पर कूद रही है। तो दूसरा जो है जालीदार जो नेट है उसके ऊपर कूद रही है या सॉफ्ट जगह पर कूद रही है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ ऊंचाई से पक्के फर्श पर जब हम कूदते हैं तो चोट लगती है, जबकि कच्चे फर्श पर कूदने से कम चोट लगती है। जब व्यक्ति पक्के फर्श पर कूदता है तो उसके पैर फौरन फौरन स्थिर हो जाते हैं, इससे पैर में अधिक चोट लगती है। इसके विपरीत जब व्यक्ति कच्चे फर्श पर कूदता है तो समय अंतराल का मान बढ़ जाता है, यानी उनके पैर तुरंत ही विरामावस्था में नहीं आती, बल्कि उसमें कुछ समय लगता है। इस प्रकार समय अंतराल डेल टी का मान बढ़ जाता है, जिससे बल एफ का मान कम हो जाता है, यानी चोट कम लगती है। आइए अब हम अगला उदाहरण देखते हैं। कांच या मिट्टी के बर्तन पक्के फर्श गिरते ही टूट जाते, किंतु कच्चे फर्श पर गिरने से नहीं टूटते हैं। जब कांच या मिट्टी के बर्तन पक्के फर्श पर गिरते हैं तो तुरंत विरामावस्था में आ जाते हैं, किंतु जब कच्चे फर्श पर गिरते हैं तो तुरंत विरामावस्था में नहीं आते हैं, कुछ समय अंतराल लगता है जिससे बल का मान कम हो जाता है और कच्चे फर्श पर गिरने पर नहीं टूटते या घास पर गिरने पर नहीं टूटते। आइए अब हम अगले उदाहरण पर विचार करते हैं। ये उदाहरण मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। सभी प्रश्न का जो उत्तर होगी यहाँ पर केवल और केवल समय अंतराल का मान बढ़ जाता है, जिससे बल का मान घट जाता है, तभी नहीं टूटता है, तभी कम बल लगता है। आइए अब हम अगले उदाहरण देखते हैं। इस खेल से भी आप परिचित हैं, तो आप देखे होंगे, खेल को गौर से देखिए, लंबी कूद में खिलाड़ी जो है रेत में कूदते हैं, आखिर कारण क्या है? तो आप इसका कारण समझ पाएंगे। जब रेत में कूदते हैं तो कूदते समय समय अंतराल डेल टी का मान बढ़ जाता है। सूत्र F is equal to del P upon del T के अनुसार बल F का मान कम हो जाता है और जिससे खिलाड़ी को चोट नहीं लगता है।
Thank you. Thank you very much for watching my video.